दोस्तों, इस वीडियो में आपके साथ एक बहुत ही इम्पोर्टेंट डिस्कशन करने वाली हूँ। लास्ट आपके पास एक मौका है, लेकिन उसके अलावा जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं जिनके बारे में शायद आपको मालूम नहीं है, वो डिस्कशन हम लेट फ़ीस से रिलेटेड करेंगे। तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। दोस्तों, अभी आप अपनी G S T R three B की जो फाइलिंग है वो रिड्यूस्ड रेट से कर रहे होंगे। जी हाँ, अगर आप एमनेस्टी स्कीम का बेनिफिट ले रहे हैं तो आप सभी को मालूम है कि एमनेस्टी स्कीम के अंदर जुलाई 2017 से अप्रैल 2021 तक की अगर आप फाइलिंग कर रहे हैं तो आप 500 या हज़ार रुपये की मैक्सिमम लेट फ़ीस को पे करेंगे और ये आप केवल 31 अगस्त तक बेनिफिट ले सकते हैं। अब आपके साथ समस्या क्या आने वाली है 31 अगस्त के बाद? दोस्तों, ये जो एमनेस्टी स्कीम है ये तो जुलाई से अप्रैल तक का ही आपको जो है फाइलिंग पर मिलेगी, यानी कि अप्रैल 2021 तक की अगर आपकी G S T R three B filing pending है तो आपको इसका बेनिफिट मिलेगा। अब सरकार ने नई लेट फ़ीस भी लेकर के आ गई है। G S T R three B की लेट फ़ीस को रेशनलाइज कर दिया गया है, जो कि मैक्सिमम पाँच सौ, दो हज़ार, पाँच हज़ार रुपये लग रही है। अब अगर आप 31 अगस्त के बाद अपनी फाइलिंग करते हैं, मान लीजिए मार्च या अप्रैल की फाइलिंग आपकी रह गई है, 31 अगस्त तक आपने नहीं की है, तो क्या 31 अगस्त के बाद यानी कि 1 सितंबर को अगर आप फाइलिंग करने बैठेंगे तो क्या लेट फ़ीस आप पर एप्लीकेबल होगी? क्या ये जो अब नई लेट फ़ीस आई हैं G S T R three B के लिए जो रेशनलाइज कर दी गई हैं पाँच सौ, दो हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार, क्या ये लेट फ़ीस आपके लिए एप्लीकेबल रहेगी? तो दोस्तों, यहाँ पे आपका जो सबसे बड़ा डाउट है वो मैं क्लियर कर दूँ। ये जो लेट फ़ीस रेशनलाइज की गई है, नील के केस में पाँच सौ रुपये और अदर देन नील है तो दो हज़ार, पाँच हज़ार और दस हज़ार, ये रिड्यूस लेट फ़ीस का बेनिफिट आपको जून 2021 ऑनवर्ड्स ही मिलेगा, यानी कि जून महीने की जो G S T R three B आप फाइल करेंगे वहाँ से ये रिड्यूस लेट फ़ीस का बेनिफिट आपको मिलना शुरू हुआ है। क्वार्टरली फाइलर्स भी जब जून 2021 की late fees sorry G S T R three B file करेंगे तभी ये रिड्यूस्ड लेट फ़ीस का बेनिफिट आपको मिलेगा। तो जून से पहले यानी कि मई 2021 तक या तो आप एमनेस्टी स्कीम का बेनिफिट उठा लीजिए, या जो कि आपको I think मई के लिए नहीं मिला है, केवल अप्रैल 2021 तक के लिए ही मिला है, या तो आप एमनेस्टी स्कीम का बेनिफिट ले लीजिए 31 अगस्त तक, अदरवाइज़ 1 सितंबर से मई, जुलाई 17 से मई 2021 तक की अगर आप अपनी थ्री बी फाइल करने बैठेंगे तो आप पर वो पुरानी लेट फ़ीस ही लागू होगी, जो कि पचास रुपये पर डे या बीस रुपये पर डे और मैक्सिमम दस हज़ार रुपये की लेट फ़ीस आप पर एप्लीकेबल हो जाएगी। ये जो रिड्यूस लेट फ़ीस है, जो ये पाँच सौ, दो हज़ार, पाँच हज़ार और दस हज़ार की ये रेशनलाइज जो लेट फ़ीस करी गई है, ये बेनिफिट आपको मई 2021 की G S T R three B तक नहीं मिलेगा, क्योंकि ये नया जो चेंज आया है ये जून 21 से एप्लीकेबल हो रहा है, यानी कि जून 21 की G S T R three B से ये चेंज एप्लीकेबल हो रहा है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी बेहद ज़रूरी है। अगर आप इस भरोसे में बैठे हैं कि हमारी मई की या अप्रैल की पेंडिंग है और अगर हम 31 अगस्त के बाद जो है अपनी अप्रैल की G S T R three B को फाइल करेंगे तो हम इन रिड्यूस लेट फ़ीस का बेनिफिट ले पाएंगे, तो आप उसका बेनिफिट नहीं ले पाएंगे। आपको मैक्सिमम दस हज़ार रुपये तक की लेट फ़ीस पे करनी पड़ेगी, भले ही आपका टर्नओवर कितना भी हो। तो इस चीज़ को, इस डाउट को जो है आप अपना क्लियर कर लीजिए और अभी तक अगर आपकी थ्री बी पेंडिंग है तो उसे फाइल कर लीजिए। फाइल करना क्यों बेहद आवश्यक है, क्योंकि अभी रिसेंटली आज से ही एक नया चेंज भी एप्लीकेबल हो रहा है और वो चेंज क्या है, ब्लॉकिंग ऑफ ई-वे बिल, यानी कि आज से बाद अगर आपकी टू कंसेक्यूटिव मंथ्स की या फिर क्वार्टरली वालों के लिए पिछले पीरियड की G S T R three B pending है तो आपकी ई वे बिल फैसिलिटी को ब्लॉक कर दिया जाएगा आफ्टर फिफ्टींथ अगस्त, यानी कि कल से। और C M P zero eight भी अगर आपकी अप्रैल मई जून क्वार्टर की पेंडिंग है तो भी आप ई वे बिल जनरेट नहीं कर पाएंगे। तो ये सभी चीज़ें आप ध्यान में रखिएगा रिड्यूस लेट फ़ीस के बेनिफिट से और जो है अपनी ई वे बिल फैसिलिटी को ब्लॉक होने से बचाने के लिए अपनी G S T R three B की फाइलिंग समय पर कर लीजिए, अदरवाइज़ आपको काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम आ सकती है।